हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी के लिए हर वो चीज़ इंपॉर्टेंट है जो कई दशकों से चली आ रही है। कई बच्चे मुझसे पूछते हैं कि Current अफेयर कितने दिन का कवर करें आ, या हम कितने महीने पहले से पढ़ें। कई कई टीचर्स को आ, कई कोचिंग्स को मैंने बताते भी सुना है कि छः महीने का, साल भर का। थोड़ा सा मेरा आइडिया अलग है। इस टॉपिक पे मैं बाद में आता हूँ जो आज का मेरा मेन टॉपिक है। एक छोटी सी बात समझ लेते हैं। ऐसे एक उदाहरण के तौर पर समझिए कि मान लीजिए कि आप कहीं जा रहे हैं, आप नहीं कोई और, ठीक है, और वो एक जगह केले का छिलका पड़ा है और वहां गिर गया, ठीक है, तो ये एक इवेंट है, एक घटना है। और अगर वो रोज केले का छिलका वहां पड़ा रहता है और वो रोज वहीं गिरता रहता है तो ये एक इशू है, ठीक है, कितने दिन से गिर रहा है। तो मैं अपने एकेडमिक कैरियर के अकॉर्डिंगली बताऊं तो इश्यूज हमारे पास 50-50 साल पुराने हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या महिलाओं की स्थिति कितना पुराना मुद्दा है, भारत में अल्कोहलिज्म की समस्या कब की है, वृद्धों की समस्या कब की है, कि इजराइल पैलेस्टीन का इशू कब से चला आ रहा है, इन सब पे हमें कमांड बनाना होगा, राइट। और इवेंट की बात करें तो यूपीएससी में इवेंट का रोल तो बहुत कम है, बट फिर भी हम अपने मेंस के आंसर में लिखने में या हो सकता हो प्रीलिम्स के एमसीक्यू में एक दो फैक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से यूपीएससी इसको कवर कराएं। तो इवेंट के लिहाज से मैं सब सजेस्ट करूंगा कि एक डेढ़ साल, एक साल मान लें, अपने आप समझ जाएंगे कौन सी इवेंट कितनी इंपॉर्टेंट है, नेशनल इंपॉर्टेंस वाली, इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस वाली, ये सब एक डेढ़ साल तक के लिए इंपॉर्टेंट है, एक डेढ़ साल तक आपको पढ़ना चाहिए। और इश्यूज में तो कोई परहेज मत करो, अगर कोई ऐसा इशू है जो तब भी रेलेवेंट था और आज भी रेलेवेंट है, बीच में था कि नहीं था इससे फर्क नहीं पड़ता, तो वो आप कवर करने की कोशिश करो। एक तरीका और हो सकता है इश्यूज कवर करने का कि आप इस बात पर गौर करें कि कि कितने साल पूरे हो रहे हों। जैसे ऐसे समझिए कि अगर किसी आंदोलन को 100 साल पूरे हो रहे हों तो आपके लिए इंपॉर्टेंट। माने कि 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ था और 2020 में आ, आ, उसके 100 साल पूरे हो गए, तो इस साल ही इंपॉर्टेंट, या इससे रिलेटेड इवेंट इंपॉर्टेंट। इसी तरह से कोई इवेंट हुई हो, कोई बड़ी बड़ी इंटरनेशनल इवेंट हुई हो, उसके 150 साल पूरे हो रहे हो, 150 साल पूरे हो रहे हो। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है? क्योंकि जैसे ही ऐसी कोई ऐतिहासिक इवेंट के 100 साल, 50 साल, 25 साल ऐसे पूरे होते हैं तो कोई ना कोई बड़ा राजनेता, कोई ना कोई बड़ा इंस्टीट्यूशन इस बारे में कुछ ना कुछ बताता है, कुछ ना कुछ नई चीज़ें बताता है या न्यूज़पेपर्स में कवर होता है, और वही हमारे एग्जामिनेशन में पेपर बनाने का सोर्स है, ठीक है। तो आपको एक तो दो चीज़ों पे ध्यान रखना है कि किसके बारे में न्यूज़पेपर में आ रहा है, किन इवेंट्स के बारे में, किन मूवमेंट्स के बारे में, किन स्कीम्स के बारे में, किन स्ट्रैटेजी के बारे में, और उनसे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। <clears throat> खैर मुद्दे पे लौटते हैं। आज के टॉपिक में हम लोग प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana जो कि बड़ा flagship program था, बड़ा विजनरी प्रोग्राम था, 2020, अ, 2014 में लॉन्च किया था बीजेपी गवर्नमेंट द्वारा या नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा। अब हम एग्जाम में बचेंगे ना, नरेंद्र मोदी सरकार नहीं यूज करके हम भारत सरकार द्वारा यूज करेंगे। भारत सरकार द्वारा यूज किया गया था। इसके लगभग 10 साल पूरे हो गए, तो 28 अगस्त 2024 को इसके 10 साल पूरे हो गए। इसमें कई प्रीलिम्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, कई मेंस के क्वेश्चन बन सकते हैं। आज के टॉपिक में हम इसी योजना को पूरी तरह से डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसमें मैंने कुछ मेंस के क्वेश्चन बनाए हैं जो आपके लिए डायरेक्टली इंपॉर्टेंट है। पूरा पढ़ने के बाद आप उनको लिखने की कोशिश करिएगा, मुझे भेजिएगा, मैं चेक करके बताऊंगा कि इसमें आप क्या और सुधार कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखिए सबसे पहला पॉइंट, ये यूपीपीसीएस के एग्जाम्स में पूछा जा सकता है या एक स्टेटमेंट के तौर पर कहीं भी आ सकता है। कब लॉन्च किया गया था, तो डेट इसकी याद कर लीजिएगा, 28 अगस्त 2014, ठीक है। क्या ऑब्जेक्टिव था इस योजना के पीछे? अब यहां से थोड़ा सा मैं सब्जेक्टिव भी होऊंगा। तो ऑब्जेक्टिव था हमारे Financial inclusion के गोल को पूरा करने के लिए। अब यहां पे एक पॉइंट हमें समझना होगा कि Financial inclusion है क्या, ठीक है। Financial inclusion के गोल को पूरा करने के लिए तो समझिए, inclusion का मतलब होता है समावेशन हिंदी में, यानी सबको सम्मिलित करना। हिंदी मेरी थोड़ी शुद्ध है तो ध्यान दीजिएगा। समावेशन, सबको इंक्लूड करना, और फाइनेंशियली सबको इंक्लूड करना, या ऐसे समझे, ऐसे लोग जो फाइनेंशियली एक्सक्लूड हैं, जिनको वित्तीय सेवाओं का लाभ नहीं मिल रहा है, उसको इंक्लूड करना। इस योजना के पहले की सरकारों ने भी Financial inclusion में काफी काम किया है। ये तीन पिलर पर आधारित योजना होती है, आगे डिस्कशन भी करेंगे, थोड़ा सा समझ लीजिए। Financial inclusion तीन पिलर क्या होंगे इसके? नंबर वन कि बैंकिंग पेनेट्रेशन रेशियो क्या है। इसका मतलब यह है सिंपल सा कि कितने लोगों के पास, भारत की कितनी जनसंख्या के पास बैंक के खाते हैं। इसके पहले की सरकारों में आपने देखा होगा क्षेत्रीय बैंकों का निर्माण हुआ, स्वाभिमान योजना 2011 में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा लॉन्च करी गई, इसके पहले भारत सरकार द्वारा लॉन्च की गई। तो गवर्नमेंट हमेशा से चाहती है कि हर व्यक्ति को, स्पेशली जो लास्ट क्वाड्रेंट है, आखिरी चतुर्थक है, इस तक बैंकिंग की सुविधा का लाभ पहुंचे। बैंकों से केवल व्यक्तियों को लाभ नहीं होगा, बैंकों में पैसा रखने से, उनकी सेविंग मोबिलाइज करने से सरकार को भी लाभ होगा। इसलिए Financial inclusion पे हमारा बहुत ज्यादा बल है, हमारा बहुत ज्यादा जोर है कि हम इसे अचीव करें। खैर आगे इस पे और डिस्कशन करेंगे। Financial inclusion के लिए एक गवर्नमेंट द्वारा एक बहुत अच्छी स्कीम लॉन्च करी गई थी 2014 में, क्या नाम था? प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana. इसके 10 साल पूरे हो गए हैं, ठीक है। इसीलिए इंपॉर्टेंट, अभी मैं डिस्कस कर चुका हूं।
अगर हम ध्यान दें तो लगभग 10 सालों में हम लगभग तिरपन करोड़ बैंक अकाउंट ओपन कर चुके हैं। ठीक है, तो ये कितना ओपन कर चुके हैं? 53 करोड़ जनधन अकाउंट ओपन हो चुके हैं। ठीक है, 53.33। अब ये, अ, प्रीलिम्स में, यूपीएससी प्रीलिम्स में तो बिल्कुल ऐसे नहीं पूछेगा कि 53.131415 ऐसा कुछ नहीं, बस लगभग याद रखो तिरपन करोड़ अकाउंट जनधन अकाउंट खोले गए हैं। अब देखिए, जिसमें से लगभग 29.5 करोड़ यानी मोर देन 50% किसके हैं? वुमेन बेनिफिशरीज के हैं। यानी ऐसे समझिए Financial inclusion के गोल को कवर करने में हमने जेंडर इंक्लूजननेस का भी ध्यान रखा और हमने महिलाओं को लगभग लगभग इंक्लूड करके चला। अगर हम देखें तो 53 से आधे से ज्यादा है 29 करोड़, तो आधे से ज्यादा अकाउंट किनके खुले हैं? महिलाओं के खुले हैं। तो Jan Dhan Yojana एक ऐसी सफल योजना रही जिसने Financial inclusion के गोल को भी कवर किया और जेंडर जेंडर inclusion को भी कवर किया। ध्यान से देखते चलेगा, इसमें बहुत सारे प्रश्न भी बनेंगे। खैर आपकी सुविधा के लिए मैं तीन प्रश्न यहाँ पे, अ, अ, लिखता हूँ, लिखे हुए हैं, आप इनको देखिए और आखिरी तक आप ये सिद्ध कर लीजिएगा, आखिरी तक आप इतना समझ लीजिएगा कि आप क्या इन तीन प्रश्नों का उत्तर दे पाने में सक्षम हैं कि नहीं। हो सकता हो कि लिखने में नहीं अभी आप लिख पाए ना लिख पाए, बट कोशिश जरूर करेंगे क्योंकि यहाँ सफिशिएंट डेटा और सफिशिएंट बातें करी जा रही हैं। ये तीन प्रश्न बने हैं, जरा ध्यान दें इसको। पहला देखिए, discuss the role of Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana in enabling the digital financial inclusion. एक नया शब्द मैंने जोड़ा हुआ है, डिजिटल Financial inclusion. बैंक खाते तो थोड़ा दूर की हो गई, आज हम देखें आधे से ज्यादा किसी भी आदमी की जिंदगी में बहुत अलग लेवल पर नहीं है, आम जिंदगी जी रहा है, तो सब यूपीआई ट्रांजैक्शन या डिजिटल ट्रांजैक्शन में कर रहे हैं। तो प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana का डिजिटल ट्रांजैक्शन में कितना रोल रहा है, इस पे चर्चा आपको समझ में आनी चाहिए, इस पे आंसर आना चाहिए। How this scheme contributed to the growth of digital payment and financial literacy in rural area. कैसे इस स्कीम ने गांवों में, भारत के रूरल एरियाज में फाइनेंशियल लिटरेसी को, डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट किया। ये पहला क्वेश्चन है, एकदम नया क्वेश्चन है, मेंस के अकॉर्डिंगली आप इसको लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। इस पूरे सीरीज में हम इसको डिस्कशन भी करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए, evaluate the role of Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana in empowering women and marginalised communities in India. कैसे प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana ने मार्जिनलाइज कम्युनिटी और वुमेन को एम्पावर करने का काम किया है, ठीक है। और ये भी देखा जा सकता है कि और क्या स्टेप ऐसे लिए जा सकते हैं इस इंक्लूसिवनेस को बढ़ाने के लिए। अभी आप जैसे एक छोटा सा एग्जांपल अभी आप देख चुके हैं, 53.13 करोड़ अकाउंट ओपन हुए हैं, जिसमें 29 करोड़ अकाउंट किसके हैं, वुमेन के हैं। अभी मार्जिनलाइज वाली तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं। क्लियर हो गया? ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे फैक्ट इस पूरे वीडियो में हमने इकट्ठा किए हुए हैं।
मैं थोड़ा कभी-कभी स्क्रीन से बाहर आ जाऊंगा आपको ताकि व्हाइट बोर्ड दिखे। आप इसकी स्क्रीन रख लेंगे, स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। और आ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा टीम से कि इस पीडीएफ को आप अपलोड भी कर देना। अगला देखिए, प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana has help to bridge gap between the formal financial system and unbanked population in India. अब यहाँ पे एक शब्द नया यूज कर लिया ना, क्या है? Formal financial system to the unbanked population, यानी इस पे डिस्कशन करना। तो ये तीन टाइप के क्वेश्चंस हैं। इसको पूरे को आप देखेंगे, इस पूरे हमने सीरीज में डिस्कस किया हुआ है, इस पूरे वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, आखिरी तक आपको ये तय कर लेना होगा कि आप इनके आंसर लिख पा रहे हैं कि नहीं लिख पा रहे हैं। चलिए <clears throat> अभी तो कुछ फैक्चुअल बातों के साथ हम स्टार्ट कर रहे हैं। ये इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल था जिसको हम लोग ने पूरा डिटेल में कवर किया हुआ है। तो thanks to Indian Express also कि आप लोग बहुत अच्छा रिसर्च कर कर इस तरह की चीज़ें प्रमोट करते हैं, इस तरह की चीज़ें लिखते हैं जो हमारे जैसे टीचर्स स्टूडेंट के लिए बहुत यूजफुल रहती है। देखिए, Jan Dhan Yojana में क्या करते थे, एक अकाउंट खोला जाएगा हर व्यक्ति का। पहले एक इंट्रोडक्टरी इंट्रोडक्शन होता था कि अगर आपको बैंक में खाता खुलवाना हो, जैसे ऐसे समझ लीजिए, मुझे याद है जब मैंने पहला स्टेट बैंक में खाता खुलवाया था तो मुझे एक आदमी ढूंढना पड़ा था जिसने ये साइन करके दिया कि हाँ मैं खाता इनका, मैं इनको जानता हूँ, मेरा इंट्रोडक्शन दिया है या मेरा इंट्रोड्यूसर बना, राइट। इसमें वो क्लॉज को तो पहले ही गवर्नमेंट हटा चुकी थी, खैर यहाँ पे भी रखा कि किसी इंट्रोड्यूसर की जरूरत नहीं है। तो एक जनधन खाता खोला गया प्रधानमंत्री जन, उनको एक डेबिट कार्ड दिया गया है, जिनके पास होगा वो जानते होंगे कौन सा डेबिट कार्ड दिया गया, रुपे डेबिट कार्ड दिया गया, और साथ साथ इंश्योरेंस दिया गया। कैसा इंश्योरेंस दिया गया? कहा गया कि अगर एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है, <coughs> जब ये खोला गया था तो एक लाख रुपए का था, अभी इसकी सीमा बढ़ाकर दो लाख रुपए कर दी गई। तो आज की डेट में रुपे कार्ड पे एक्सीडेंटल इंश्योरेंस होता है दो लाख रुपए तक का, और लाइफ इंश्योरेंस होता है थर्टी थाउजेंड का। यानी अगर आपके पास जनधन खाता है और आपकी एक्सीडेंट से कोई दुर्घटना होती है तो दो लाख रुपए तक इस खाते के अंतर्गत आप सिक्योर्ड हैं, और तीस हजार रुपए मृत्यु की दशा में आपको इस खाते की वजह से मिलेगा, या इस रुपए क्रेडिट कार्ड, इस रुपए डेबिट कार्ड की वजह से मिलेगा। ठीक बात है, इतनी बात समझिएगा। मैं आपको एक बताऊं, यहाँ पे जो सेटलमेंट रेशियो है, यानी ऐसे कई लोगों ने क्लेम किया है, तो लगभग 73% सेटलमेंट रेशियो है, यानी जितने लोगों ने ये क्लेम किए हैं उसमें तिहत्तर परसेंट लोगों को ये पैसा मिला भी है। ठीक है, कुछ एक इंटरेस्टिंग सी बात मुझे मिली थी इसी पेपर में कि दुनिया में सबसे ज्यादा एक हफ्ते में अकाउंट इस योजना के अंतर्गत खोले गए। इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें मैं बहुत ज्यादा डिस्कशन नहीं कर रहा हूं। एक हफ्ते में सबसे ज्यादा अकाउंट खोले गए।
यहां से हम लोग थोड़ा सा डिटेल में बात करना स्टार्ट करेंगे। चलिए, <clears throat> क्या था ऑब्जेक्टिव, सारी बातें डिस्कस कर चुके हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है? Basic saving account for unbanked individuals, यानी उन लोगों के पास जिनके पास खाते नहीं हैं, अनबैंक्ड इंडिविजुअल, उनके लिए बेसिक सेविंग अकाउंट खोलना। यहाँ पे word basic saving bank account क्यों है? क्योंकि अकाउंट कई टाइप के होते हैं। आप में से कई बच्चों ने इकोनॉमिक्स पढ़ा होगा, जैसे आप समझिए करंट अकाउंट होता है, ठीक है, डिपॉजिट्स और लायबिलिटीज अलग बात है, अकाउंट के टाइप होते हैं, करंट अकाउंट हो गया, डीमैट अकाउंट हो गया, trading account, investment account, NRI account. तो एक बेसिक अकाउंट की बात हो रही किन के लिए? जिनका कहीं भी अकाउंट नहीं है। क्लियर? प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana में रुपए डेबिट कार्ड दिया गया, ये पीछे भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। दूसरा, कितने का एक्सीडेंटल कवर था? Initially of one lakh rupees, after this was enhanced to two lakh rupees. कब ये दो लाख कब हुआ था? अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार अठारह को, यानी योजना के लगभग चार साल बाद ये बढ़ाकर डबल हो गया था। क्लियर? अब ये इंपॉर्टेंट डेट है, यूपी वाले एग्जाम्स में या जो वनडे टाइप के एग्जाम्स होते हैं उसमें ये सीधे सीधे प्रश्न बन सकते हैं। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दी गई दस हजार रुपए की। ये ओडी फैसिलिटी क्या होती है? इसका साधारण सा मतलब यह है कि अगर आपके बैंक में खाते में पैसे नहीं रह गए हैं और आपको कैश फ्लो के लिए पैसे की जरूरत है तो आप दस हजार रुपए तक बैंक से और निकाल सकते हैं। अब यहां सोचने की बात यह है कि क्या ये दस हजार रुपये बिना इंटरेस्ट का है कि इस पे कुछ इंटरेस्ट देना होता है? तो ध्यान दें, ये फ्री नहीं है। इस पे नॉर्मली जो रूल्स है कि दो परसेंट बेस रेट से ज्यादा का इंटरेस्ट देना होता है। आप मुझे बताइएगा कि बेस रेट से यहां क्या मतलब है, ठीक है। पूरी इकोनॉमिक्स की हम लोग क्लासेस रिकॉर्ड कर कर अपलोड करेंगे, उसमें भी आप समझ सकते हैं, बट आप अपने अनुसार देखिए, ढूंढिए, बताइए बेस रेट क्या है। तो जो भी बेस रेट चल रहा होगा, अगर आप ओडी लेते हैं तो उससे दो परसेंट ज्यादा आपसे इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। अब एक बात यहां समझिएगा, ओडी में क्या होता है, जितना अमाउंट निकालेंगे केवल उस पर ही चार्ज होगा, पूरे पे नहीं चार्ज होगा। ऐसे समझिए, आपको कैश फ्लो के लिए एक हजार रुपए जरूरत थी तो एक हजार रुपए एट पॉइंट फाइव परसेंट के इंटरेस्ट से आप पे चार्ज होगा। क्लियर? पूरे दस पे नहीं होगा, तो समझ गए। अगर आपके खाते में पैसा नहीं, आपको कुछ खाते में पैसे की जरूरत है तो आप दस हजार रुपए तक और निकाल सकते हैं। इसके लिए कोई गारंटी की जरूरत नहीं है, बस इसके लिए क्या है देना पड़ेगा, आपको छोटा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, that is two percent of two percent more than base rate. ठीक है।
एक जो सबसे अच्छी बात करी, जो हमारे यहाँ एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम था लीकेज का, एक बार एक बड़े नेताजी ने संसद में कहा कि अगर हम एक रुपए देते हैं तो 25 पैसे पहुंचता है जनता तक। बात सच थी कई हद तक। दूसरा, उस एक रुपए को वहां तक पहुंचाने में बहुत सारी मशीनरी खर्च हो जाती थी। जनधन खातों ने या गवर्नमेंट के विजनरी प्लान ने, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर ने इसमें भी बहुत मदद की। आज की डेट में बहुत सारी योजनाएं ऐसी हैं जिनका लाभ सीधे जनता के खाते तक पहुंच रहा है, जैसे प्रधानमंत्री किसान योजना, अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और मुद्रा योजना। एक ऐसे लिस्ट बना लेंगे कि किसमें किसमें डीबीटी है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ठीक बात है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी। तो एक शब्द यहां पे और आप ही आएगा आगे देखिएगा, जनधन अकाउंट और मोबाइल, जैम ट्रिनिटी। जनधन खाते, ठीक है, उसको आधार और मोबाइल से जोड़ देना ताकि हम डीबीटी कर पाए। और इस डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से बड़ा बेनिफिट भी हुआ है। बेनिफिट ऐसा कि हमारी जो मशीनरी है वो कम इन्वॉल्व हुई और जो लीकेज है, जो पैसा इधर उधर करप्शन या मिडिल मैन के द्वारा यूज कर लिया जाता था, उससे भी हम बचे, ठीक है। तो बहुत सारी योजनाओं में क्या हुआ, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हुआ। अब देखिए, क्या ये जो डीबीटी है इसने गवर्नमेंट की हेल्प नहीं की मार्जिनलाइज सेक्शन की मदद करने के लिए? सोचिए कि आज की डेट में कोई मिडिल मैन नहीं है, सरकार के एक क्लिक पर डीबीटी यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से किसी आ, पिछड़े व्यक्ति के खाते में या मार्जिनलाइज व्यक्ति के खाते में सीधे पैसा पहुंच जाता है। तो ये हेल्प ही तो हुई। तो एक ये भी पॉइंट यहां से निकालिए कि कैसे प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana मार्जिनलाइज सेक्टर के लिए या वुमेन के लिए डायरेक्टली बेनिफिट का काम कर रही है, ठीक है, क्योंकि खाता था नहीं, अब खाता है और खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है, राइट। ये मैंने डिस्कस कर ही लिया, आगे बढ़ता हूं। यहां से थोड़ा और ध्यान देने की जरूरत है आपको, समझिएगा। Financial inclusion शब्द का क्या मतलब है? तो देश के प्रत्येक व्यक्ति को, स्पेशली जो लास्ट क्वाड्रेंट पॉपुलेशन है, जो सबसे पिछड़ी वर्ग है, यहाँ पिछले का अर्थ सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े व्यक्ति की बात करें, उसको बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध करा देना क्या है, Financial inclusion. अब यहाँ बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध कराने के तीन मतलब हैं। देखिए, पहला बैंकिंग पेनिट्रेशन रेशियो, यानी हर व्यक्ति में, हर परिवार में बैंक खाता हो, ठीक बात है।
एक रिपोर्ट है फिंडेक्स रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली 2014 में लगभग तिरपन परसेंट लोगों के पास बैंक खाते थे, तिरपन करोड़ लोगों के पास बैंक खाते थे भारत में, और आज ये बढ़कर लगभग 78 करोड़ हो चुका है। सॉरी, तिरपन परसेंट के पास थे, आज ये बढ़कर कितना हो गया, 78 परसेंट। आज भारत में लगभग अठहत्तर परसेंट एडल्ट पॉपुलेशन के पास अपने बैंक खाते हैं। तो Financial inclusion का पहला पिलर क्या है, बैंकिंग पेनिट्रेशन रेशियो, यानी बैंकिंग की सुविधा को आगे पहुंचाना। दूसरा एक्सेस टू क्रेडिट, यार बैंक खाते खोल लिए काम चल जाएगा नहीं ना, कुछ पैसा भी मिल जाए, आपको लोन मिल जाए। तो देखो मुद्रा योजना लाई सरकार, आपको अलग अलग टाइप की लोन्स की जरूरत पड़ती है, स्मॉल साइज लोन, तो ये जो स्मॉल साइज लोन है या एक्सेस टू क्रेडिट है, यानी आपको जब जरूरत हो तो पैसा मिल जाए, उधार के तौर पर मिल जाए, तो ये दूसरा रेशियो है, दूसरा पिलर है फाइनेंशियल। तो Financial inclusion के तीन एस्पेक्ट हो सकते हैं, पहला बैंकिंग पेनिट्रेशन रेशियो, दूसरा एक्सेस टू क्रेडिट। ज्यादातर जो आ, मुद्रा योजना का लाभ है, जो छोटी एमएसएमई वाली योजनाओं का लाभ है, जनधन योजनाओं में उस जनधन योजना से उससे बड़ा बेनिफिट मिला, क्योंकि इनके पास खाता न होने से सरकार इनको मदद भी नहीं कर पा रही थी। जैसे आपने एसएचजी के बारे में पढ़ा होगा, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के बारे में पढ़ा होगा, तो इन सेल्फ हेल्प ग्रुप के पास जब खाते हो गए तो सरकार इनको क्रेडिट डायरेक्टली ट्रांसफर करने लगी। क्लियर? तो दूसरा पॉइंट है एक्सेस टू क्रेडिट, और तीसरा access to insurance and equity. ठीक है, इसका मतलब क्या कि आप इंश्योरेंस खरीद सके, माइक्रो इंश्योरेंस खरीद सके। तो देखिए कितने लोग मोबिलाइज हुए हैं। मैं आपको अपने ही कह रहा हूं, 2014 में जब ये स्कीम आई तब भी मैं पढ़ाता था, शायद ही लोग म्यूचुअल फंड और इसमें इन्वेस्टमेंट करते थे, एक औसत आम आदमी की बात करें। आज मैं जिससे भी बात करता हूं, या तो ट्रेडिंग कर रहा है या म्यूचुअल फंड के बारे में जानता है, बहुत ज्यादा हद तक सेविंग मोबिलाइज हुई है। और ये पूरे सेविंग मोबिलाइजेशन का इक्विटी में हिस्सा हो रहा है, इंश्योरेंस का रोल बढ़ रहा है। ठीक बात है, इसमें जनधन खातों का बहुत बड़ा रोल है। जनधन खाते, डिजिटल लिटरेसी, आधार, मोबाइल, ये सब रोल प्ले कर रहे हैं और ये सारे मेंस के अकॉर्डिंगली आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। क्लियर? तो याद रखिएगा, banking penetration ratio, access to credit and access to equity and insurance are the three pillars और three aspect of the banking penetration ratio. ठीक है, आगे बढ़िए। अनदर टर्म इज, देखिए पीछे है ना डिजिटल इंक्लूजन, कैसे प्रधानमंत्री जनधन खाते से डिजिटल इंक्लूजन प्रमोट हुआ है। दस साल पूरे हो गए, ये पक्के क्वेश्चन। डिजिटल इंक्लूजन का मतलब कि आपके पास खाता है और आप online banking, e banking, UPI से आप अपने खाते को यूज कर सकते हैं। ठीक है, <clears throat> इसका कुछ डेटा भी है। तो टोटल डिजिटल ट्रांजैक्शन की अगर हम बात करें तो 2018-19 में, 2018-19 में ये था 2333, अ, 38 करोड़, ठीक है। अगर क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो, अ, बताइएगा, अगले, अगले पीपीटी से हम लोग इसको बड़ा करेंगे। 2300 और ये बढ़कर कितना हो गया है, 16,443 करोड़। अगर हम देखें तो ये लगभग लगभग 7 टाइम्स डिजिटल ट्रांजैक्शंस बढ़े हैं। तो 2018-19 से लेकर 2013-14 तक 7 टाइम्स डिजिटल ट्रांजैक्शंस बढ़ गए। इसमें क्लियर बात है, डिजिटल ट्रांजैक्शन के लिए सबसे बेसिक चीज क्या होनी चाहिए, बैंक अकाउंट। पेमेंट बैंक से हो चाहे जहां से एक बैंक अकाउंट चाहिए आपको, तो बैंकों के खाते बढ़ने से डिजिटल inclusion डेफिनेटली बढ़ा है, ठीक है, समझिएगा। दूसरा यहां पे एक डेटा और है हमारे पास में, यूपीआई ट्रांजैक्शन जहां 2018-19 में फाइव थाउजेंड, सॉरी, 535 करोड़ थे, वो बढ़कर कितने हो गए, 13,113 करोड़ हो गए। देखिए यूपीआई ट्रांजैक्शन की जो वैल्यू थी 2018-19 में वो 535 करोड़ थी। बेटा इतनी, अच्छा आपको क्या ये याद रखने की जरूरत है? तो आंसर इज नो। एक दो बारी पढ़ेंगे तो हल्का फुल्का याद हो जाएगा। प्रीलिम्स के लिए तो कतई फिगर्स मत याद करिए। तो यूपीआई ट्रांजैक्शन कितने बढ़े, 535 करोड़ से बढ़कर 13,113 करोड़ रुपए हो गए। तो अगर हम इसको देखें तो इसमें भी लगभग 3 टाइम्स चेंज हो रहे हैं, लगभग 2.5 टाइम्स चेंज हो रहे हैं। तो यूपीआई ट्रांजैक्शंस की वैल्यूज बढ़ गई, डिजिटल ट्रांजैक्शंस बढ़ गए, तो यही तो डिजिटल inclusion है। तो प्रधानमंत्री जनधन खाते से financial inclusion बढ़ा और इसी financial inclusion ने क्या किया, डिजिटली लोगों को अवेयर किया, डिजिटली inclusion लोगों का बढ़ा है। क्लियर हो गया? कुछ और पॉइंट है, पीओएस समझते हैं आप, दुकानों पर गए होंगे, छोटी सी मशीन होती है, पॉइंट ऑफ सेल मशीन बोलते हैं उसको, जिसपे आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड स्वैप करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, पीओएस। पीओएस और ई कॉमर्स से भी ट्रांजैक्शंस बढ़े हैं। जहां 2017-18 में 67 करोड़ थे, वहां अब ये बढ़कर कितने हो गए, 96.78 करोड़ रुपीस हो चुके हैं। तो जनधन खाते से financial inclusion बढ़ा और इसी समय डिजिटल टेक्नोलॉजी आने से डिजिटल inclusion भी बढ़ा। तो एक क्वेश्चन में मैंने पूछा ना कि how financial inclusion will is promoting digital inclusion, ये आंसर है। दूसरा समझते हैं क्रेडिट inclusion, जहां गवर्नमेंट तो रोल कर ही रही है, ऑल्दो यहाँ पे कुछ, अ, इश्यूज भी हैं सरकार के साथ में कि यहाँ पॉलिसी कंट्रोल नहीं है, बट हम देखें तो मुद्रा योजना का लाभ बहुत हद तक बढ़ा है। सरकार मुद्रा योजना के माध्यम से लोगों को क्रेडिट के हिसाब से इंक्लूड कर रही है।
यानी लोगों को क्रेडिट पहुंच रही है। जैसे आपने पढ़ा Financial Inclusion के तीन, तीन banking penetration ratio, banking penetration ratio में डिजिटल inclusion इंक्लूड कर लीजिए। दूसरा हमने पढ़ा एक्सेस टू क्रेडिट, तो जितने भी लोन लोगों को चाहिए आसानी से मिल जा रहे हैं उनकी ब्याज दरों के माध्यम से या उनकी अवेलेबिलिटी के कारण। मुझे याद है कि जब हम लोग छोटे थे और आ, किसी को लोन लेना होता था उसके लिए बड़ा सरदर्द का, उसको दो महीने की छुट्टी लेकर बैंकों के चक्कर लगाने होते थे। और अभी मेरा एक स्टाफ मुझे बता रहा था कि अब तो केवल आप मोबाइल पे बैठकर लोन ले सकते हैं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आप एक ऐप डाउनलोड करिए और अपना सिविल स्कोर बताइए और लोन ले लीजिए। खैर लोन मत लेना, लोन क्या बोलता है बच्चों, लो ना, ध्यान से देखो, लो ना, ठीक है। तो लोन मतलब लोना, स्पेशली जब आप पढ़ रहे हो तो बिल्कुल ना, लोन ना, ठीक है। आगे बढ़िए, तीसरा स्टेप है इक्विटी एंड मनी मार्केट। तो आपको मैं बताऊं इसका कोई डेटा, एग्जैक्ट डेटा हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं है। मेरे पास का मतलब Government of India के पास, ठीक बात है। तो डिजिटल inclusion बढ़ा है Financial Inclusion से, क्रेडिट inclusion बढ़ा है, बैंकिंग पेनेट्रेशन रेशियो बढ़ा है, और बैंकिंग पेनेट्रेशन में हमने देखा कि आधे से ज्यादा रोल किसका रहा है, महिलाओं के रहा है, यानी महिलाओं के खातों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। तो सरकार का जो डबल एजेंडा है Financial Inclusion के साथ साथ वुमेन empowerment करना, वो भी ये योजना पूरा कर रही है। क्लियर? ये सब बातें आप उन तीन क्वेश्चंस में लिखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक बात है, ऐसे समझ लेते हैं। तो ये थोड़ा सा डेटा बेस्ड है।